नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ एक पीएसयू बैंक सेक्टर के बारे में, मतलब एक बैंक के बारे में। पीएसयू मतलब आप सभी जानते हैं गवर्नमेंट का हिस्सेदारी जिस कंपनी में ज़्यादा रहते हैं उसको पीएसयू सेक्टर बोला जाता है। तो पीएसयू सेक्टर का एक बैंक के बारे में आज बात करूंगा जिसका नाम आप पहले ही आ, देख चुके हैं, Bank of Baroda है। तो Bank of Baroda से एक बहुत बड़ा Breaking News यहाँ पे आ चुके हैं, तो उस Breaking News को आपको फॉलो करना चाहिए। यहाँ पे मैं पूरा डिटेल्स में आपको स्टडी दूंगा क्योंकि जो यहाँ पे बताया जा रहा है वो अगर गलत भी हो सकते हैं, वो एक्चुअली ट्रैक भी हो सकते हैं, मतलब आपको फंसाए जाने के लिए कोई भी साजिश भी हो सकते हैं। तो सारे के सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे बताने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखना और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो फटाफट देख लेते हैं आज के स्टॉक के डिटेल्स के बारे में। सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं Bank of Baroda का जो एक्चुअली फाइनेंशियल सर्विसेज कंपनी है, एक्चुअली एक बैंक है और वो भी आ, देखा जाए एक पीएसयू बैंक है, मतलब एक गवर्नमेंट सब्सिड गवर्नमेंट सब्सिडरीज बैंक है। सब्सिडरीज मतलब देखिए सब्सिडरीज कोई भी हो सकते हैं, मगर गवर्नमेंट के पास सबसे ज़्यादा इस कंपनी का हिस्सेदारी है। तो इसलिए मैं आ, आपको मैं ज़रूर यहाँ पे डिटेल्स में दिखाऊंगा। यहाँ पे देखिए सब्सिडरी जो है वो Bank of Baroda capital market है और यहाँ पे देखिए बीओबी कार्ड्स है। तो ये ज़रा सब्सिडरीज है और भी हम मोर करके बाकी डिटेल्स देख सकते हैं। मगर इसका जो मेन ज़्यादातर ओनरशिप जिसके पास है वो है गवर्नमेंट। तो मैं पहले ही आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ, मैं गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी में निवेश नहीं करता हूँ क्योंकि उस कंपनी के ऊपर मैं भरोसा ज़्यादा नहीं करता हूँ, क्योंकि गवर्नमेंट कभी भी कोई भी सिचुएशन कोई भी न्यूज़ लेके सामने आ जाएगा तो स्टॉक में भारी भरकम गिरावट देखने को मिलेगा। और गवर्नमेंट सब्सिडरीज बैंक कोई भी सेक्टर मतलब कोई भी पीएसयू सेक्टर से मैं बैंक के बारे में नहीं बात कर रहा हूँ, आप कोई भी पीएसयू सेक्टर को उठा के देख लीजिएगा, वहाँ पे आपको अच्छा खासा रिटर्न किसी भी स्टॉक में नहीं मिला और आपको देखने को मिलेगा इस साइड बेसिस चार्ट पैटर्न और नहीं तो आपको डाउन बेसिस चार्ट पैटर्न, इस तरीके से कुछ चार्ट पैटर्न आपको देखने को मिलेगा। तो आप उस स्टॉक में निवेश करने से फ़ायदा आपको क्या है, एक चीज़ जरूर आपको हमेशा फ़ायदा मिलेगा, वो है dividend. Government subsidiaries government ownership का बैंक में आपको ज़्यादातर डिविडेंड मिलेगा, डिविडेंड का फ़ायदा आपको अच्छा खासा मिलने वाला है। तो इस बैंक के बारे में आज यहाँ पे बात करने वाला हूँ क्योंकि यहाँ पे दो Breaking News आ चुके हैं, दोनों ही Breaking News के बारे में बात करूंगा, पूरा डिटेल्स में देखना, वीडियो को स्किप मत करना। यहाँ पे बहुत कुछ मैं सिखाने वाला हूँ, मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ एक अच्छा खासा चीज़ सिखाऊंगा जो चीज़ वो आप, आपने कभी शायद देखा भी नहीं। तो चलो देख लेते हैं वो क्या न्यूज़ है उसी के ऊपर। देखिए क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आने वाला है, आप सभी जानते हैं क्वार्टर थ्री का रिजल्ट जनवरी मंथ से स्टार्ट हो चुके हैं। पहले आज के दिन ही क्वार्टर क्वार्टर थ्री का रिजल्ट स्टार्ट हुआ है, आज के दिन से ही फर्स्ट क्वार्टर रिजल्ट आया है, तो उसी के बारे में यहाँ पे बात करूँगा। तो Bank of Baroda का अभी तक क्वार्टर थ्री का रिजल्ट अभी तक नहीं आया, मगर एक एस्टीमेट के हिसाब से, एक एनालिसिस के हिसाब से दिग्गज एक कंपनीज आप सभी जानते हैं मोतीलाल ओसवाल के बारे में, जो ब्रोकिंग फर्म है, साथ ही साथ म्यूचुअल फंड मैनेजमेंट कंपनी भी है। तो इस कंपनी ने इस उस खुद एनालिसिस किया इस कंपनी के ऊपर, क्योंकि देखिए आप छोटा मोटा निवेशक हैं, हम लोग छोटा मोटा निवेशक हैं, हम ज़्यादातर ज़्यादातर डिटेल्स को स्टडी करके उसमें निवेश कर देते हैं। मगर जो इंस्टीट्यूशन है, दिग्गज इन्वेस्टर है, वो क्या करते हैं, कंपनी का पहले से ही फंडामेंटल और साथ ही साथ कंपनी का बैलेंस शीट, कंपनी का टोटली अकाउंट्स डिटेल्स हमेशा स्टडी करते हैं, क्योंकि उस कंपनी में हम लोग तो कितना निवेश करते हैं, छोटा मोटा अमाउंट निवेश कर देते हैं, पर वो लोग करोड़ों में निवेश करते हैं, तो इसलिए उसका बहुत ज़्यादा उसके ऊपर फोकस रहते हैं, बहुत ज़्यादा उसके ऊपर रिसर्च करते हैं। मगर मुझे इस तरीके से रिसर्च कुछ पॉजिटिविटी कुछ नेगेटिविटी जरूर लगते हैं, क्योंकि देखिए पहले रिजल्ट आने से पहले ऑब्वियसली आप मान सकते हैं कि इस तरीके से परफॉर्मेंस हो भी सकता है, मगर मुझे लगता है जब तक आप आँखों से नहीं देखेंगे तो उस तरीके से न्यूज़ आपको फॉलो नहीं करना है। यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल ने क्या कहा है वो एक बार देख लीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं मोतीलाल ओसवाल ने कहा है Bank of Baroda quarter three net profit seen up, मतलब प्रॉफिट ग्रोथ होगा, इसी का अंदाजा लगाया है उन्होंने 57% ईयर ऑफ ईयर, मतलब साल भर की कॉन्फ़िगरेशन देखा जाए तो 57% का ग्रोथ होगा उनका आ, अंदाजा है, उनका एनालिसिस टीम है, उन्होंने यहाँ पे खुद बताया है। देखिए मैं नहीं कह रहा हूँ, आप खुद जगह देख लेना। यहाँ पे बिजनेस मनी कंट्रोल साइट से इस न्यूज़ को पब्लिश किया गया है। इसी न्यूज़ के चलते हुए आज के दिन Bank of Baroda में अच्छा खासा उछाल देखने को मिला। तो आप पहले ही जान चुके हैं आज के दिन मार्केट कितना भारी भरकम गिरावट हुआ है। Nifty करीबन डेढ़ परसेंट तक गिरावट, Sensex भी करीबन डेढ़ परसेंट तक गिरावट देखने को मिला था। तो फिर भी इस कंपनी में आ, ये जो न्यूज आया तो इस न्यूज के चलते हुए अच्छा खासा तेजी यहाँ पे आपको देखने को मिला है। तो एक्चुअली देखा जाए, मैं आज जो आपको सिखाने वाला हूँ, देखिए इस तरीके से जो न्यूज फ्लैश किया जाता है वो एक्चुअली बहुत सारे टाइम देखा गया है। मेरे रिसर्च के हिसाब से मैं बहुत सारे टाइम में देखा हूँ कि पब्लिक को यहाँ पे ट्रैक कर किया जाता है, क्योंकि उसको इस तरीके से न्यूज़ दिखा के ज़बरदस्त बाइंग के लिए आ, उस्काया जाता है, और वो क्या करते हैं इस तरीके से न्यूज़ दे के पहले से ही उन्होंने ज़बरदस्त खरीदारी कर लेते हैं और इसी का फ़ायदा जितने सारे इंस्टीट्यूशन है उसको उठा लेते हैं। देखिए मैं ये नहीं कह, कह रहा हूँ कि सारे के सारे इंस्टीट्यूशन इस तरीके से करते हैं। बहुत सारे दिग्गज इंस्टीट्यूशन बहुत सारे न्यूज़ के माध्यम से इस तरीके से फेक न्यूज़ सामने आपको लाकर आपको फंसाया जाता है। तो आप इस तरीके से न्यूज़ देख कर क्या करेंगे, ज़बरदस्त बाइंग कर लेंगे, अच्छा खासा आपको फ़ायदा मिलेगा, इसी सोच के बाइंग कर लेंगे क्योंकि आपको पहले से ही दिखा रहा है कि क्वार्टर थ्री का रिजल्ट ज़बरदस्त आने वाला है। तो आप क्या आप क्या करेंगे कि रिजल्ट अच्छे आने वाला है तो बाइंग कर लूँ, तो जब रिजल्ट आ जाएगा तो रॉकेट की तरफ भागेंगे और मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाएगा। मगर आप इस तरीके से ट्रैकिंग में मत फंसना, आप इस तरीके से ट्रैक में फंस जाएंगे तो आपका पैसा डूब सकता है। देखिए मैं मेरे रिसर्च के हिसाब से मैं इस डेट को डेटा को आपको सामने डिस्कस कर रहा हूँ, मगर मैं भी गलत जा सकता हूँ क्योंकि सारे के सारे कंपनी इस तरीके से न्यूज़ फ्लैश नहीं करता है। मगर ज़्यादातर देखा जाए बहुत सारे कंपनीज ने आप आपने देखा होगा एक टारगेट रखते हैं। मैं अभी आपको इस कंपनी के जो सेकंड न्यूज़ है उसी के बारे में पहले आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या बताया जा रहा है, buy Bank of Baroda, target price कितना 89 और इसका जो प्राइस रेंज आज के दिन जो चल रहा है वो कितना 86। तो इसका जो टारगेट रखा है 89, 89 जो टारगेट रखा रखा जा रहा है, तो ये भी कोई छोटा मोटा टारगेट नहीं है। तो इस टारगेट को किसने रखा है, इस येस सिक्योरिटी मतलब येस बैंक का सिक्योरिटीज डिपार्टमेंट जो ज़्यादातर म्यूचुअल फंड और फंड मैनेजमेंट करते हैं, उसी उसी ने एनालिसिस करके इसका टारगेट रखा है। देखिए टारगेट जा भी सकते हैं ना भी जा सकते हैं। देखिए इसका कोई गारंटी उन्होंने नहीं दिया। उन उनका कहना है कि एक टारगेट रखा गया है, इस टारगेट को आप फॉलो कर सकते हैं। मगर मैं आपको हमेशा एक एक चीज़ ज़रूर सिखा के आया हूँ कि कोई भी किसी ने किसी स्टॉक के ऊपर टारगेट रखा है, उस टारगेट को फॉलो ज़रूर वॉच करना, मगर फॉलो करके निवेश मत कर देना। निवेश कर देंगे तो आपको आप फंस सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो देखिए जो बताया जा रहा है क्वार्टर थ्री का रिजल्ट ज़बरदस्त आने वाला है, 57% तक गेन होने वाला है। तो इस तरीके से न्यूज अभी तक रिजल्ट नहीं आया, तो रिजल्ट आ जाने के बाद आपके सामने डेटा क्लियर हो जाएगा, तब निवेश कर लेना। तब आपको लगे हाँ रिजल्ट अच्छा खासा हुआ, मुझे निवेश करना चाहिए, तब निवेश कर लेना। मगर अभी फिलहाल के लिए इस टाइप के न्यूज़ और यहाँ पे जो टारगेट रखा जा रहा है इस टाइप इस टाइप टारगेट को फॉलो करके आप कोई भी निवेश मत कर देना, क्योंकि आप शॉर्ट टर्म स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आप technical analysis खुद करिए, खुद रिसर्च करिए, उसके बाद निवेश करिए। तो आशा करता हूँ मेरे डिटेल्स जो मैं आपको बताया हूँ वो आपको जानकारी ठीक ठाक लगा होगा। तो नहीं भी लगा होगा तो आप खुद रिसर्च करना, आपको खुद पता चल जाएगा। तो कंपनी के बारे में बात करूँ तो कंपनी का जो डिटेल्स है तो एक्चुअली देखा जाए कंपनी फोर्टी फोर थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन उसके पास है। तो कंपनी का जो पी रेशियो है वो 11.6 है। कंपनी का जो इंडस्ट्रीज पी रेशियो है वो 9.89 है। मतलब देखा जाए कंपनी का जो इंडस्ट्रीज पी रेशियो है वो थोड़ा सा लो लेवल में है।
इस कंपनी का पी रेशियो ठीक ठाक लेवल में ही है। रिटर्न ऑफ इक्विटी के बारे में बात करें तो 4.30 है और return of sorry return of capital employed 4.30 है और रिटर्न ऑफ इक्विटी मुझे बहुत वीक लगा, 1.63% का रिटर्न ऑफ इक्विटी है। और साथ ही साथ कंपनी का जो फेस वैल्यू है दो रुपया है। कंपनी एक बार स्प्लिट भी कर चुके हैं। कंपनी का जो हाई था 108 था, लो था 61.8। देखिए इसका जो टारगेट रखा गया है 89, उस टारगेट को आप जरूर स्टडी करना, मगर निवेश करने से पहले चार बार सोच लेना। कंपनी अभी तक डिविडेंड कुछ भी नहीं दिया है और कंपनी का जो डेप्थ ऑफ इक्विटी है मुझे बहुत बहुत ज़्यादा लग रहा है। तो कंपनी का एनुअल इनकम जो है वो 1500 करोड़ है और कंपनी का जो कर्जा है करीबन करीबन एक लाख सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, दस लाख करोड़ से भी ज़्यादा है। तो दस लाख साठ हज़ार करोड़ से भी इसका कर्जा ज़्यादा है। तो इस टाइप कंपनी में निवेश करके आपको क्या फ़ायदा, कुछ भी मिलने वाला नहीं है। देखिए जितने सारे पीएसयू बैंक है उनमें से इस कंपनी का रैंकिंग में आपको बता दूँ तो obviously company second largest PSU bank है। Number one State Bank of India है और वो नंबर वन भी रहेंगे क्योंकि उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से बाकी सारे के सारे कंपनी उतना ज़्यादा यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन उसके पास नहीं है। तो यहाँ पे कंपनी का जो कॉन्फ़िगरेशन है, मतलब कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से बात करूँ तो company obviously second largest company है इंडिया का जितने सारे पीएसयू सेक्टर में है। तो साथ ही साथ कंपनी का देखिए हर साल का जो प्रॉफिट एंड लॉस का परसेंटेज है वो आप देखेंगे तो आपको देखिए कुछ इस तरीके से परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा कि कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट जरूर कर रहा था। 2016 में 5000 करोड़ का लॉस किया, उसके बाद 18 में 1000 करोड़ का प्रॉफिट किया और उस सॉरी लॉस किया, उसके बाद फिर से प्रॉफिट कंपनी किया। देखिए प्रॉफिट लॉस तो इस तरीके से चलते रहते हैं, क्यों क्यों फिर भी कंपनी में उतना ग्रोथ क्यों नहीं है, उसके पीछे सिर्फ एक ही कारण है, वो है कंपनी ज़बरदस्त कर्जा लेके बैठे हुए हैं, ज़बरदस्त कंपनी के ऊपर कर्जा है। तो इसी कर्जा को चुका नहीं, कितना दिन लगेगा चुकाने के मुझे तो पता नहीं, क्योंकि गवर्नमेंट सब्सिडरी इस कंपनी में हमेशा आपको ज़्यादातर कर्जा देखने को मिलेगा, क्योंकि गवर्नमेंट का काम ही ऐसे होते हैं कस्टमर को साफ साफ मतलब जो जितने सारे कस्टमर है और जितने सारे उसका सेवा लेते हैं उस कंपनी से, उसको क्या सर्विसेज देना ही गवर्नमेंट का काम होते हैं। देखिए देखिए इस कंपनी ने आपको किस तरीके से रिटर्न दिया वो सबसे पहले आपको देखना होता है। तो आपको हर साल में कंपनी पाँच साल दस साल तीन साल में देखा जाए कंपनी नेगेटिव रिटर्न दिया। हाँ, एक साल में थर्टी परसेंट का रिटर्न जरूर दिया। एक साल में रिटर्न देख के आपको कुछ फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि आप लॉन्ग टर्म के निवेशक है, लॉन्ग टर्म के लिए देखेंगे तो आपको इस कंपनी से कुछ भी नहीं मिला, आ, उल्टा आपसे ही पैसा चला गया, क्योंकि आपको दस साल में पाँच परसेंट का नेगेटिव रिटर्न, पाँच साल का आपका फंड का लॉस हुआ, पाँच।
पाँच साल में ग्यारह परसेंट फंड का लॉस हुआ, तीन साल में ग्यारह परसेंट फंड का लॉस हुआ। कंपनी का सेल्स भी उतना खास नहीं है, प्रॉफिट ग्रोथ तो देखा जाए ठीक ठाक है अभी करंट सिनेरियो में, मगर पिछले दस साल में देखूंगा तो नेगेटिव में था। कंपनी का रिटर्न ऑफ इक्विटी बहुत बहुत लो लेवल में है। और साथ ही साथ कंपनी का और भी पैरामीटर आपको दिखा दूँ तो भारी भरकम कंपनी के पास कर्जा है। हर साल में कंपनी खुद का कर्जा बढ़ाते जा रहा है। अभी तो 10 लाख करोड़ भी कंपनी के पास कर्जा है। इतना बड़ा कर्जा लेके कंपनी काम कर रहा है। तो मुझे लगता है इस टाइप कंपनी से आप जितना दूर रहेंगे अच्छा रहेगा, क्योंकि इसका प्रोमोटर देखिए sixty three point nine seven percent holding रखा है, एफ I देखिए सेवन परसेंट है, डी एस चौदह परसेंट है, पब्लिक भी चौदह परसेंट है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आप कहेंगे सर डी एस तो ज़बरदस्त माल उठा कर रखा है। देखिए डी एस जो है वो इंस्टीट्यूशन है। इंस्टीट्यूशन क्या करते हैं, वो माल स्विंग ट्रेडिंग करते हैं। मान के चलिए इस क्वार्टर में खरीदारी किया और उसको प्रॉफिट मिल गया, वो सेकंड क्वार्टर में निकल जाएंगे। मगर आप, आप तो लॉन्ग टर्म निवेशक है, तो लॉन्ग टर्म के लिए आपके लिए बहुत रिस्की स्टॉक होगा ये। अ, मुझे लगता है इस टाइप स्टॉक से आप दूर रहे तो अच्छा है, क्योंकि जिस कंपनी का परफॉर्मेंस अभी नेगेटिव में है, आप खुद ही देख लीजिए जिसका चार्ट पैटर्न डाउनफॉल में है, उस टाइप कंपनी में मैं एक बिग नेगेटिविटी में हूँ। इस टाइप कंपनी से आप दूरी रहे तो अच्छा है, आपका फंड सिक्योर रहेगा। कोई भी न्यूज़ आ जाता है, कोई भी आपको इम्पैक्ट दिखाता है, आ, कोई भी पॉजिटिविटी न्यूज़ के माध्यम से आपको फ्लैश किया जाता है, तो उसको आप अवॉइड करिए, तभी आपको पोर्टफोलियो सिक्योर रहेगा। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।